नमस्ते दोस्तों मेरे चनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है आज मैंने अपनी चनल पर एक और वीडियो डाली है डोर्मेट की यह बोर्डर वाला डोर्मेट है यह बहुत ही आसान है यह दिखने में तो कठीन लग रहा है पर वीडियो को पूरी देखने यह बहुत ही आ आपको कैसे बनाया मैंने यह सबसे पहले यह नो नमबर की सलाई लेंगे और यह आपने यह दो रंग की पट्टी पाड़ रखी है पहले से यह आदा-दा इंच की हैं यह सबसे पहले एक नोट लगा लेंगे आप चाय तो कम ज़ादा भी डाल सकते हैं इसमें हम टोटल 26 पंदे डालेंगे यह हमारे यहां पर इसको कबूतरी रंग बोलते हैं और वैसे इसको फिरोजे भी बोलते हैं आप कमेंट करके बताना यह कौन सा रंग है इसके हम टोटल 26 पंदे डालेंगे यह देखें दो च्यार च्छे आठ दैस बारा चोदा सोला ठारा बीस बाइस चोविस और यह 26 चविस पंदे हमने इस रंग के डाली हैं अब यह दूसरे रंग की पट्टी इसकी एक नोट लगाएंगे और इसके हम 10 पंदे डालेंगे इसका रंग भी लाइट गुलाबी कलर है इसका भी आप भी कमेंट करके बताना ही कौन सा रंग है सबसे पहले एक नोट लगा दिनोट वाला फंदा भी गिना जाता है दो होगे तीन होगे च्यार पांच छे साथ आठ नोट यह पर काउंट कर लेते हैं फिर से कभी जाता है डल गए हो दो जार छे आठ यह अभी नोव होगे है यह की हो गया तस टोटल दस हो गए यह पहली सलाई को ऐसे निकाल लेंगे यह बहुत ही आसान है यह आप वीडियो को पूरी देखना तभी आपकी समझ में आएगा यह देखिए हमने अब यह गुलाबी कलर का बना लिया है अब यह फिरोजी कलर के इसके साथ में जोड़ना हमें इस पट्टी को ऐसे इसके उपर लपेट लेंगे इस इसके उपर इसको नहीं तो यह दोनों अलग लग हो जाएंगे और पकड़के रखना इसको ऐसे ऐसे करके बना लेंगे इसको सभी को ऐसे बनाना है कि ने गटाना है ने बढ़ाना है पूरी सलाई को ऐसे ही बनाना है इसमें भी कुछ भी नहीं करना है इसमें भी ऐसे ही बनाना है बहुत ही आसान है यह डोर्मेट इसको ऐसे लपेट लेंगे इसको नोट लगाई थी नो उसका यह पट्टी का यह है इसको ऐसे लपेट के ऐसे बना लेंगे ऐसे पूरी ऐसे ही बनाने पूरी सलाई कमी यहां पर देखो है ऐसे करोज कराना है इसमें इस कपड़े को नीचे से लेना है यह अब की बार नीचे से लेना आग यह तो उपर से लेके आएंगे अगली बार दिखाऊंगे मैं आपको यह देखिया हमने बोर्डर वाला पी बना लिया है अब इसमें चेंज होगा यहां से इस साइड में एक फंदा छोड़ेंगे और यहां पर यह पहला फंदा बिना बुना लेंगे यह एक एक करके छोड़ते जाएंगे केक फंदे और यहां पर यह फंदा बनाना नहीं है बिल्कुल वीस को ऐसे लेना है और पट्टी को अपनी तरफ मोड के ऐसे बना लेना है बोर्डर यह यह टोटल दस फंदी है यह बोर्डर के और पूरे मैट में दस ही रहेंगे ने गटानी है ने बढ़ानी है यहां पर आएंगे जब एक फंदा छोड़ेंगे यह आखिर का एक फंदा हम छोड़के वापीस मुड जाएंगे पट्टी को अधर कर लेंगे बहुत ही आसान है यह डोर्मेट यह देखिए अब हम बोर्डर बना रहे हैं इसका इसके साथ ही बनता जाएगा यह देखिए अब हम इसको यह करेंगे उपर से यहां से इसको लेके आएंगे पपड़े को इधर इसको क्रोस कराना ऐसे और ऐसे करके हम यह दूसरे रंका बनाएंगे नीचे से नहीं लेके आना अब उपर से लेना हमें यह पहली बार हमने एक छोड़ा धब की बार दूसरा छोड़ देंगे एक बार में एक इफंदा छोड़ना है और वापिस मुड़ जाएंगे यह टोटल 26 बंदे हमारी 26 के 21 के करके छोड़ते जाना हमें ऐसे पूरी कलीबन के त्यार हो जाएगी यह शिद्धी साइड है इसकी यह उल्टी साइड है अब इसको ऐसे यह इधर लेके आना जब यह चेंज करते हैं न हम इसको पट्टी को तो इसको ऐसे करोश कराना है जब चेंज करते हैं तो वैसे ऐसे करके हम बोडर वाले पट्टी को बनाएंगे ऐसे उसको छोड़ देंगी आशे सारे बद्धी बनालेगे लें इस साइड में के फंद्धा छोड़ते जाना है और दूसरी सायड इसमें कुछ पही नहीं करना के य hissी ऍे साइड है इसमें एक फंदा विना बुना लेना बस भूडर वाला कर बहुत ही आसान है ये देखिए इसको आगे लेके आएंगे पट्टी को ऐसे करोश कराएंगे और फिर ये फिरोजी कलर वाला बनाएंगे हम डिजाइन कि अब हमारे टोटल तीन फंदे हो गए हैं वाप पीछ मूड़ जाना है कि अब देखिए हम बॉर्डर के पास आ गए हैं बॉर्डर वाली पट्टी को आगे करेंगे इसको ऐसे क्रोश कराएंगे और बॉर्डर वाली पट्टी से बनाएंगे हम देखिए इतना बन के त्यार हो गया हमारा पहला फंदा बनाना नहीं है इसको इससे डिजाइन आता है किनारी पर ये पिछे से पट्टी को आगे लेके आएंगे अब और इसको ऐसे क्रोश कराके फिर ये दूसरे रंग से बनाना है इसको यही पकड़ लेंगे और इससे बनाएंगे वह बस इसमें यही चेंज जाएगी यही थोड़ा सा वो है वाकि यह बहुत आसान है यह देखिए हमारी टोटल साथ आठ फंदे हमने बना लिये हैं वह दिक्के करके यह देखिए हमारे आदे फंदे बन गई है टोटल 27 थे न एक दो तीन चार पांक छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारत तेरा हो गई हैं तेरा बच गए हैं इनको भी हम ऐसे करके करके छोड़ते जाएंगे और ऐसे ही ब बना लेंगे हम मोडर वाले को अपनी बनाना हमें सिर्फ यह 26 पंदे ही बनाने है कि यह देखिए अब हमने टोटल 26 पंदे यह दो दो बच गए हैं 24 पंदे बना लिए इनको विए के करके छोड़ते जाना है ऐसे कि एक बर फिर आएंगे वाग्पिस हम कि तोटल 26 हो जाएंगे आए ऐसे करोज कराना है यह कि यह देखिए यह टोटल हमारे 26 पंदे बन गए हैं दो च्यार छे आठ दस बारा चोदा सोला ठारा बीस 22, 24 और 26 टोटल 26 हो गए है न अब इसमें थोड़ा चेंज करेंगे हम यह दस बंदे हमारे इसमें क्या करना है कि हम उल्टी साइड पिछे पिछे की साइड ले जाएंगे इस कपड़े को जो फिरोजी कलर है इसको अब बोडर तो बनेगा फिरोजी कलर का और यह जो कली है यह बने गया अब यह गुलाबी कलर की अब इसको ऐसे करोज करा के पिछे ले जाएंगे अब हम इसको फिरोजी कलर को ऐसे इसको पिछे ले जाना हमें ऐसे इसको पकड़ के रखना ऐसे पिछे और इसको यहां तक आखिर तक पहुचाना हमें इसकल इसे स्टार्ट होगा बोडर अगली बार यह देखें ऐसे बोडर तो इसी से बनाएंगे अब यह सलाई तो अगली सलाई फिरोजी कलर से बनाएंगे ऐसे इसको पट्टी को पीछे ले जाएंगे और अब फिरोजी कलर को ऐसे दबाएंगे इसको वहां तक पहुचाना हमें ऐसे दबा दबा के साथ में लेके ऐसे पट्टी को आगे दखेल लेंगे ऐसे इस पट्टी को में आगे तक पुचाना है से छुपा छुपा कैसे ऐसे फिर यह फिरोजी कलर से स्टाटो कि बोर्डर फिरोजी कलर से शरू होगा इसलिए इसको ऐसे करेंगे हम बार बार कि देखे इसको कि ऐसे आगे पहुंचाना है कि फिर इस पट्टे को वापीश लियाएंगे कि टोटल चार फंदे और बच गए हैं कि अगर इसको वैसे ही बनाते तो थोड़ अच्छा नहीं बनता ही कि देखे अब यह बोर्डर हमारा है गुलाबी कलर का बनके त्यार हो गया है अब यह फिरोजी कलर से बनेगा इसलिए हम इस पट्टी को आगे लेके आए थे यहां से इसमें चेंज हैं कि दोनों का ही चेंज बदल जाएगा बोर्डर अलग से होगा और यह कली अलग से होगी अपोजीट हो जाएगा दोनों यह देखें अब इससे हम यह बनाएंगे बोर्डर पहला फंदा भी बना लेंगे इससे और जो एक गुलाबी कलर है इसको भी ऐसे वापिस लेके आएंगे ऐसे छुपा छुपा कि क्योंकि अब गुलाबी कलर से कली बनेगी यह उल्टी साइड है इसलिए हम यही कर रहे हैं यह मैट का उल्टा हुआ है साइड है इसकी सिद्धी साइड में नहीं करते ऐसे ऐसे इसको लपेट लपेट कैसे छुपा छुपा कि वहाँ तक ले जाना है कि यह देखिया ऐसे अगर इसको आँ वैसे करते तो इसमें थोड़ा कि चाओ आता वोटर थोड़ा कि चाओ सा आता इसमें कि है यहीं आधी बहुत ही आसान है यह दोर्मैट पसकिसमें यही था आक यह ज़ोसत यह पल्टते हैं न में यह बॉड़र और कली का यह पट्टी तब थोड़ी बस यहीं इसमें परेशान नहीं और कोई परेशा नहीं नहीं आप गुलाबी कलर से सारे फंदे बना लेंगे इस गुलाबी कलर से यह लाइट गुलाबी कलर है इससे बना लेंगे और यह बोर्डर हमने बनाना शुरू करी दिया था ऐसे करोश करा लेंगे इसको एक बर और ऐसे बनाएंगे सारे फंदे बना लेने इस अलाई में हमें यह यह दस फंदे हैं यह फिरोजी कलर से बनेंगे अब border फिरोजी color से बनेगा और कली बनेगी गुलाबी color से यह देखिए यह हमने सारी फंदे बना लिए हैं अब ऐसे ही वापिस बना लेंगे इसको और अगली सलाई में फिर एक केक फंदा छोड़ते जाएंगे ऐसे ही गुलाबी color का यह भी ऐसे बनके त्यार हो जाएंगे यह उल्टी साइड है हमारी और यह सिदी साइड है इस तरह से केक फंदा छोड़ कर आम यह कली भी ऐसे बना लेंगे यह तीन कली तो लाइट गुलाबी color की उगी तीन कली यह फिरोजी color की होगे ऐसे तीन बॉर्डोर लाइट कलर की उगी तीन फिरोजी color की होगे ऐसे यह ध्यान रखने शिर्व इसको स्कों प्रूश कराणा है । अलग लग हो जाएंगे नहीं तकर क्रोस निकराएंगे तो यह अलग लग बुझाएगा बोर्डर और कली यह देखिए ऐसे बनके हमारा यह त्यार हो जाएगा यह यह देखिए यह एक फंदा बचा है अब हम इसको वापिस मुड़ जाएगे इसको नहीं बनाना है ऐसे के करके से छोड़ते जाना है इस तरह ऐसे यह लाइट गुलाबी कलर की भी कली बनके त्यार हो जाएगी और यह बॉर्डर फिरोजी कलर का बनेगा इसको पूरा बना लेगे यह देखिए हमने बना लिया है पूरा दिखने में कितना सुंदर लग रहा है और बहुत आसान है यह किस तरह से भी यूज़ कर सकते हैं आप इसको किचन में भी यूज़ कर सकते हैं अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आई है तो लाइक सब्सक्राइब जरूर करें और इसके अलावा मैं और भी अपने चैनल पर वीडियो डालती हूं कुकिंग टेलरिंग प्लांटेंशन की उ बहुती सुन्दर डॉर्मेट है ये और एक बार फिर से मेरे चैनल को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद छोटों को आसिरवाद और बढ़ों को प्रणाम